नमस्का दोस्तों आप सब का स्वाग देख वाफ एसे हमारे इस यूटीब जनरलिस्टिक गयाने तो जैसे कि आप सब जाते हैं कि जो एसी आड का परसा से वो शिरू हो चुका है और सभी जो टीचर्स है उनकी तरह से जो अपने अपनी जो एसी आड से वो फिल की जाएंगी तो जो भी स्कूल एड्स की आडीघ्स हैं डियू की तरह से सभी की मैविंग करने के बाद जो एंप्र। कि ECRA उनकी personal ID में send कर दी गई है जिससे कि वो अपना sales अपना अज़र और अपनी जो ECRA वो फिल कर सभी तो आज किस वीडियो में हम आपको step by step बताएंगे कि आप अपनी जो ECRA उसको कैसे फिल कर सकते हैं जो भी teachers हैं आप तो सबसे पहले जैसे कि आप सब जानते हैं कि HRMS Studio वेबसेट इसको आपने outcome करना है तो यहाँ भी आपने अपना user ID और password फिल कर लेना है जैसे आप अपना जो login है वो कर लेंगे तो यहाँ पर आपको अपना जो profile के लिए सारी जो information ही वो मिल जाएगी यहाँ पर आपने अपना name और school सारा को चेक कर लेना है उसके बाद आपने my services की option पर जाना है यहाँ पर आपको ACR की services मिलेंगी और यहाँ पर आपको एक option मिलेंगी फिल ACR तो यहाँ पर आपने इस link पर click कर देना है तो जैसे आप इस link पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको ACR के सबन में जो information है वो मिल जाएगी यह आपने अच्छे से चेक कर लेनी कि आपके जो custodian head कौन है और इसके इलावा ACR किसकी तरफ से initiate की गी है तो कब आपको ACR जो फारवड की है वो सारी चीज़ यहाँ पर दी गई होंगी इसके लावा आपने जो self appraisal है वो किस date तक और किस date से करनी है और इसके लिए reporting officer कौन है living officer कौन है accepting authority कौन है तो उनकी जो dates है उसकी जो details है यहाँ पर दीगी है तो आपने इस पर cross कर देना है उसके बाद आप दे सकते हैं यहाँ पर आपको financial year की option मिलेगी तो यहाँ पर आपको financial year की option मिल जाएगी और उसके बाद आपको from date to date designation during period आपका designation क्या है उसके बाद आपका जो employee जो print ACR आप अपने जो ACR को देखना जाते हैं तो आप इस पर click करेंगे तो आप इसको राफ पर निकाल से करते हैं और fill करके आप live जो है उसको fill कर सकते हैं तो main जो काम आपने करना है यहाँ पर write your self-applicer यहाँ पर click करना है आप इस लिंक पर click करने के बाद आपको अपनी जो ACR है वो फिल करने के लिए सारे जो options से वो मिल जाएगी यहाँ पर आपको employee करने हैं डेटो बार, financial year, ACR period क्या है, reporting officer, reviewing officer, accepting officer यह सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलेंगी वो इसको आपने कर देना है उसके बार नीचे आपको जो option मिलेगी सबसे पहला जो part है वो A part है तो आपको A part में अपनी सारी जो information है मिलेगी यहाँ पर school का नाम, आपका नाम, designation, father name, gender, date of birth, service period तो यह सारी चीज़ें जो है वो आपको preferative मिलेगी तो इसमें अपने कुछ फिल करना नहीं है, next two options मिलेगी आपको वो आपने basic पर यहाँ पर आपने फिल्टर नहीं है, service control के हैं आपका elementary master, PES, non-teaching, यह सारी information आपने यहाँ पर फिल्टर नहीं है, उसके बाद date of joining किया है, आपकी department है, date of joining किया है, present school में, leaves कितनी लिए हैं, casual leave कितनी लिए है, medical leave कितनी लिए है, earned leave कितनी लिए है, वो सारी आपने यहाँ पर फिल्टर नहीं है, next part आता है, B part, जो main important part है, इसी आता, यहाँ पर आपके दोरा जो भी session के दुरान, जो भी activities दोएगी है, जो भी आपने perform किया है, तो जी सारी चीज़े आपने यहाँ पर सिल्टर नहीं है, तो आपको type करना पड़ेगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा, आपने कैसे Punjabi में type करना है, और यहाँ आपको कैसे उसको तो वो आपने fill करने जैसे first है, तो यहाँ पर अपने class लिखनी है, कौन सा subject है आपका, कितने students बेक्षा में बैठे थे, कितने number जो students है वो पास हुए है, कितने percent है pass की, इसके लवा board की पास percentage किया है, increase, decrease किया है, तो कितने student जो है वो 60% से above student है, 75% से above कितने students है, यह सारा ल करने के बाद आप next class को add कर सकते हैं, इसके अलावा आपने कोई additional work किया है, तो उसकी file को आप यहाँ पर upload कर सकती है, तो especially यहाँ पर mention किया गया है, कि यहाँ पर जो आप कोई भी signature जो है, वो upload नहीं करेंगे, अगर इसने अपने signature या photo अपडेट करनी है, तो इस link पर ट्रि 200 है, इसमें बोड के बरापर नतीजे आपके अगर आएंगे तो आपने यहाँ पर जितने भी number बनेगे आपके वहाँ पर show होगा, तो वो आपने यहाँ पर filter नहीं है, तो यह सारी चीज़े आपने फिल करनी है, उसके बाद आपके बोड पर संटेज से आपके जो अगर प करना है, उसके बाद आपने यहाँ पर save as draft बे क्लिक कर देना है, तो आपकी जो भी ACR है, वो as a draft जो है, वो save हो जाएगी, तो अब भी मैं आपको बताऊंगा, एक लिंक भी में आपको description में प्रवाइट करना है, उस लिंक को आपने open करना है, तो आप डिरेक्ट सर्च कर सक सकते हैं, ford converter.inx, तो आपने इस website को open करने ना है, तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि आपने अपना कैसे पंजाबी में लिखना है, और कैसे आप उसको convert कर सकते हैं, तो यहाँ पर जैसे मैंने for example, अपना नाव पंजाबी में लिखा हुआ है, तो आप इसको यहाँ से just convert कर लेंगे, और convert करने के बाद आप इसको यहाँ से copy कर लेंगे, तो इसको copy करने के बाद, यहाँ से भी आप इसको copy कर सकते हैं, copy text करने के बाद, आपको जो आपकी ACR है, आपकी जो ACR होगी, यहाँ पे आपने अपने अपना, जो नाम है, वो यहाँ पे आपने paste कर देना है, तो इसी तरह आप कोई भी और भी कोई information वहाँ पर लिखना चाते हैं तो यहां से आप उसको type करेंगे type करने के बाद आप उसको convert करेंगे एक और example बता देता आपको जैसे मैंने साल दो जा जो इस लिखा है तो आप यहां से इसको convert करेंगे और यहां से इसको copy करेंगे और उसके बाद HMS में आने के बाद यहां पर आप इसको paste करेंगे तो जो भी आपने लिखना है वो इस तरह से आप अपना कर सकते हैं तो इस तरह से जो भी आप अपनी details या कोई भी आप information लिखना चाहते हैं पंजाबी में लिखना चाहते हैं तो इस converter के जड़िए आप असानी से पंजाबी में लिखने के बाद कर सकते हैं अगर आपके phone में पंजाबी phone टाइपिंग में पंजाबी phone आते हैं काफी सारे teachers ने जो phone से पंजाबी टाइप कर लेते हैं तो अगर आपके फॉन में ही पंजाबी की ओप्शन है टाइपिंग के लिए टाइपिंग में तो इस वेबसेट पर आप जो है वो मोबाइल में खोलिए और उसमें आप अपना जो पंजाबी में जो भी टाइप करेंगे उसको कॉनवर्ट कर दीजे उसे बात कोपी करने के ब जैसे आप अपने जो एसे को से वेज टाफट कर लेंगी तो उसके बाद आपको यहां जो ऐप्शन मेलेगी मोडिफाई यूर से अप्लाइजर तो आप यहां से न्यागर करना जाते तो copy based भी कर लिए दाग उसके बाद क्या जो प्रसे से वो हम आपको बदाते थे उसको बाद आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर आपने submit करना है इस लिंक पर क्लिक करना है इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आपको preview मेल जाएगा draft ACR का तो इसको आप चेक कर सकते हैं download कर सकते हैं सारी information देखने के बाद आपको यहां पर एक check box मिलेगा उसको check box को क्लिक करने के बाद आपको नीचे एक option मिलेगी click to proceed तो आपको इस बटन पर क्लिक कर देना है तो जैसे इस बटन पर आप क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको एक option मिलेगी generate OTP उसके बाद आपने OTP generate करेंगे आप जैसे आप leaves apply करते हैं तो आपको OTP आता है तो इसी तरह आपको एक OTP आएगा और OTP सिल्ख करने के बाद आपका जो final submission है फो जाएगा तो आपकी जो ACR है वो आपके जो authority है उसको पहुंच चले जाएगी जो hiring authority है तो वह आपर आपकी जो ACR है वो चली जाएगी तो इस तरह से आप अपनी जो ACR है उसको फिल कर सकते हैं फिर भी अगर किसी तरह कि आपके कोई क्योरी है या अगर प्रॉलम आती है तो आप हमेट message कर सकते हैं comment section दो लिख सकते हैं तो जितने भी ACRs फिल होगी उनके इस अभी यही process चलने वाला है तो आपको जस्ट अपनी जो ACR है वो फिल करनी है सेवेस ड्राफ्ट करना है और उसके बाद final submit कर देना है तो चली आज की इस वीडियो को यहीं खतम करूंगा जल्दी मिलूगा आपके साथ next ओर नेंस फिर्मिशन वाली वीडियो में अगर वीडियो ची लगी दो वीडियो पो लाइक कर देना अगर चैनल में ने तो बीच चैनल को भी जुरू सब्सक्राइब परें